हलो एबरीबडी कैसे हैं आप सब स्वाधिर आपका निवेरा मैस क्लासिस पर कल हमने एक्सराइज की थी 1.1 आज हम स्टार्ट करेंगे एक्सराइज 1.1 चलिए देखें फर्स्ट कुश्चन विच फॉलाइंग और एक्जाम्पल्स ओफ नल सैट सबसे पहले आपको पताना च तो खाली ब्रैकेट छोड़ देते हैं इसको 5 से रिप्रजेंट करते हैं ओके इस इनल सैट होता है जिसने एक भी अलिमेंट नाओ चलिए फर्स्ट दे रखा है सैट ओफ और नाच्राल नंबर डिविजल वाई 2 हमें सैट निकालना है और नाच्राल नंबर का नाच्राल न जो बन से स्टार्ट होते हैं 123452 संब हमें चाहिए और नाच्राल नंबर और नाच्राल एंपने निकालते तो क्या आता है 1357 अप्टो संब अभी हमने कहा कि और नाच्राल नंबर बट क्या होने चाहिए जो टू से डिवाइड होते हो बटी तो पॉसिबल ही नहीं है कोई आवो नंबर नी होई नहीं सकता इसलिग हे आपके पास क्या हो जाएगा 07 विर यह उसे इस प्राइम नंबर आपके पास बनता है 2, 3 2 या तो 1 से डिवाइड होता है इसल डिवाइड होता है 3, next is 5 7, 8, 9 नहीं होता है 10, 11 13, next is 17 अप्तु 7 चलते रहें अभी हमने क्या कहा कि इवन प्राइम नंबर यहां अगर हम देखते हैं तो 2 is only इवन प्राइम नंबर जितने भी प्राइम नंबर आगे आएंगे सारे के सारे ओड होता है ठीके तो इस सेट में हम लिख सकते हैं कि इस सेट में एनिमेंट आएगा 2 तो इसमें हमारे पास 2 एलिमेंट आरह है इसलिए आपके पास ही क्या हो जाएगा is not a null set 7 ऐसा natural number निकालो जो दोनों conditions को fulfill करता हूँ चली देखिए कहता है कि X 5 से तो बढ़ा होना चाहिए ओके स्वरी छोटा होना चाहिए X जो हो वो 5 से less होना चाहिए और greater किस से होना चाहिए 7 से चली देखिए हमें चाहिए natural number नाच्रल नमबर हमारे पास होते है 1 2 3 4 5 6 7 8 9 अप्टू सॉन हमने कहा कि X हमारा 5 से छोटा यह नमबर आएंगे X साथ से बढ़ा यह नमबर आएंगे तो इन दोनों में कोई common है यह नहीं तो यह condition fulfilled होई नहीं सकती क्योंकि हमें वह नमबर चाहिए जो एक से 5 से छोटा हो साथ से बढ़ा हो इसमें कोई नमबर नहीं आएगा तो यह हमारे पास क्या बन जाएगा null set this is the null set okay next देखिए why is a why is a point common to any two parallel lines यह आपके पास point short form में लिख दिया है point why हमारे पास ऐसा common point है जो कि दो lines parallel दे रख्यों अब दो लाइन हमारे पास parallel लेते हैं तो कि बस ऐसे है ठीक है दोनों में common point possible ही नहीं है एक point यहां लेते तो यह इसको intersect करती नहीं है अगर line intersect करती तो समझ में आता है कि common point बनेगा बट अगर line parallel है तो कोई भी common point नहीं बनेगा ओके तो यह आपके पास क्या बन जाएगा नल सेट तो आपको यह बताना था कि इन में से कौन सा नल सेट है और कौन सा नल सेट नहीं है आगे सोज में चलिए next question देखिए question number second कहता है which of the following sets are finite और infinite finite set क्या होते है जिसके अंदर number of elements finite होते है जिसको हम बोलते है सिमित सेट और infinite set क्या होते हैं जिसके अंदर number infinite होते हैं वह infinite set हो जाएगा first दे रखा है the set of months of a year एक साल में महिनों की संख्याप को बतानी है set बनाना है तो इसको आप count कर सकते हो जनवरी से लेकर December तक हमारे पास बन गया set तो यह कैसा बना स्टार्टिंग एंडिंग पॉइंट दे रखा है इसका December पर लास्ट हो जाता है तो यह आपके बास सेट कैसा बनेगा finite set बनेगा तो यह सेट हमारा क्या है finite the set of months of a year तो finite set क्या कहता है कि जो हमारे पास सेट सिमित होना चाहिए यानिकि उसका end point होना चाहिए ओके चलिए नेक्स देखिए 123 अफ्टो सॉन हमने वन से स्टार्ट किया बट हमने डैस्ट लगा के छोड़ दिया यानि इसके नमबर चलते जा रहे है इसा कोई लास्ट नमबर नहीं दे रखा तो इसलिए सेट हमारा क्या हो जाता है infinite set ठीक है नेक्स देखिए 123 डैस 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 लगा के लास्ट में लिख दिया 99 100 यानिकि यह सेट हमारा वन से शुरू 100 पे खतम इसका क्या मतलब है बीच में कि इसके बीच के सारे नमबर सारे हैं 3 4 5 6 7 8 यानिकि 1 से लेकर 100 तक की गुंती ओके तो बीच पूरे नमबर ना ल तो 1 से शुरू और 100 से 100 पे खतम हो जाता है तो इस सेट हमारा कैसा बनेगा finite set बनेगा ओके चलिए जी the set of positive integers greater than 100 positive integers निकाले integers क्या होते हैं जिसमें negative point भी आते हैं 0 भी आता है और positive भी आते हैं तो integer greater than 100 निकालना है हमने तो सेट क्या बनेगा 100 से बड़े बड़े उठाने है 101, 102, 103, up to 100 लगा के छोड़ देंगे हमें यह नहीं बताया गया कि हमारे पास किसी नंबर से छोटा होना चाहिए हमें यह बताया गया कि positive integers उठाने है positive integers यानि हमें negative नहीं लेने ठीके चलिए जी लास्ट कहता है कि the set of prime numbers less than 99 प्राइम नंबर अभी हमने बताया था प्राइम नंबर क्या होते है जो एक से divide होते हो या फिर खुद से divide होते हो तो हमने क्या कहा कि 99 से छोटे आने चाहिए देखते ही पता चल रहा है निका बनाने की जूरत नहीं सेट को यहां पर सिर्फ आपको यह बताना है कि finite कौन सा है infinite कौन सा है यह सिर्फ मैंने समझाने के लिए बनाए है तो सेट हमारे पास कहता कि निन्यानवी से छोटे आने चाहिए तो लास्ट बाउंडेशन तो हमें गिवन है तो यह सेट कैसा बंग जाएगा Фईनायंट सेट बन चाहिए तीके चलिए नेक्स्ट कोशिन देखों में आज सट कुशन में रखागे पास सेटोंस्न फोइनाप्स नमेबर 3 आपको बताना है कि कौन साहत यहां पर कॉओंसा इनफानाय के तो यह तैक Townshet zeiddel9 के लिए की o Leninar western इतए इसका मतलब है पारिल parallel to x-axis आपको lines का set बनाना है जो x-axis के parallel मानगे हमारे पास यह x-axis ठीक है इसके parallel आप infinite many lines ले सकते हो जितनी भी चाहे कितनी भी lines ले सकते हो इसके parallel ठीक है तो यह set आपके पास कैसा बन जाएगा infinite set ठीक है next देखा है set of a letter in English alphabet English alphabet में किकने letter होते है 26 a शे शिरू होते है up to song z पे खतम हो जाते है तो यह set हमारा z पे खतम हो रहा है इसलिए आपके पास कैसा बन जाएगा यह वह नहीं finite set finite set next देखिए the set of natural numbers which are multiple of 5 आपको natural numbers का set बनाना sorry set of numbers which are multiple of 5 ऐसे number निखालो जो 5 की multiple ठीक है तो 5 की multiple कोई भी अगर आप 5 की multiple उठाते हो plus minus दोनों ही ले सकते हो क्योंकि set of numbers बोला गए हमारे पास ठीक है 5, 10, 15, 20 up to song inferential ते रहेंगे ठीक है तो यहाँ पे हमारे पास कोई last foundation नहीं है तो यह set up के पास कैसा बन जाएगा infinite set ठीक है next question दे रखा है the set of animals living on the earth animals का set बनाओ जो की आर्थ पे रहते हैं तो इसका set बना सकते हो ठीक है कहीना कहीं तो foundation आएगे कि कितने animal है तो यहाँ पे set क्या बन जाएगा मिपस finite set बन जाएगा ठीक है क्योंकि हम जो है आर्थ पे animals को counter कर सकते हैं next the set of circles passing through the horizon 00 यह हमने ले लिया x-axis y-axis यह हमरा क्या होता है 00 horizon ठीक है हमने कहा कि इसमें से जो टो पास कर रहा है passing through origin यहाँ पे इसमें से पास करना चाहिए तो अगर यह रडेटेस उठातीं हूंव में तो यह हो जाएगा यह र supray आथाती यह कि इस तरह से बना सकते हो तो यहाँ पर बहुत सारे सरकल बना सकते हो जो कि औरिजन में से पास हो सकते हैं ठीक है कि यहां पर आपके पास जो लाइन होती है x-axis यह भी जाके infinity तक होती है ठीक है तो यह सेट आपके पास क्या बन जाएगा इंफानाइट सेट अ क्लियर नेक्स्ट कोशन देखिए state whether the A equal B or not आपको बताना है दो सेट गीवन आपके पास A और B आपको यह बताना है क्या यह दोनों सेट इक्वल है first इस तरह सी चारों पार्ट्स में आपके पास A सेट गीवन है B सेट गीवन है तापको बताना है कौन सा सेट किसके इक्वल है इक्वल सेट क्या होता है A के पॉइंट B में होने चाहिए और B के पॉइंट A में होने चाहिए चला देखिए A नंबर A के अंदर है क्या A B में भी है है भई B नंबर ये भी B में है C C B में है and D तो सारे A के नंबर B के अंदर है और B के नंबर A के अंदर है ठीक है position mention नहीं करती, आगे भी चलिक सकते हो तो यहाँ पर क्या आ जाएगा? A is equal to B next देखिए 4, 8, 12, 16 4 A में है, 4 B में भी है 8 A में है 8 B में भी है 12 A में है, but 12 B में नहीं है ओके? इसी तरह से देखिए तो 18 B में है, but 18 A में नहीं है तो यहाँ पर आप क्या बताओंगे? कि 12 जो है, बिलॉंग कर रहा है A से, but 12 does not belongs सिधा लिख दो 12 बिलॉंग कर रहा है A में, but 12 doesn't belong to B 12 नमबर जो हो A में तो है but B में नहीं है, ऐसे हम लिख सकते हैं 18 बिलॉंग कर रहा है B में but 18 doesn't belong to A ठीक है, यह आपके बस reason उज़े तो हम क्या लिख सकते हैं यहाँ पर A not equal to B ठीक है, next question देखे A दे रखा है आपके पास 2, 4, 6, 8 or 10 A से दे रखा है B दे रखा है, X is a positive even integer and X less than equal to 10 X आपके पास, A से है 2, 4, 6, 8 B का अगर हम लिखते हैं, roster form में तो क्या आएगा? यहाँ पर लिख देते हैं X आपके पास positive even integer है और X हमारा 10 से छोटा आपके चाहिए तो positive even integer integer क्या होते है? negative positive 0 तो यहाँ पर हम positive उठाके चलेंगे तो हमारा रास क्या आजाएगा? 1 2 अच्छा, even बोला है 1 नहीं लेंगे even integer बोला है 2, 4, 6, 8 और 10 के equal भी है तो 10 भी उठा लेंगे अब देखिए A में भी यही element है 2, 4, 6, 8, 10 और B में भी यही element है 2, 6, 8, 10 तो यहाँ पर क्या हो जाएगा? A equal to B हो जाएगा ठीके? Next देखिए X is a multiple of 10 X हमारा 10 का multiple है B क्या दे रखा है? 10, 15, 20, 25, 30 अब जो 10 का multiple होगा इसका मतलब इसके अंदर number कौन से आएगे? 10 फिर आएगा 20 जो 10 से divide हो जाए ओके? फिर आएगा 30, 40, अब तो सौन चलते जाएगे अब यहाँ पर देखेंगे तो 10 तो हमारा बास सेम है 10 इसके अंदर भी है यहाँ पर भी 10 है But 15 B में है But 15 A में नहीं है ओके? जो 15 नंबर है belongs to B But 15 doesn't belong to A 15 B में तो है But A में नहीं है इसी तरह से 25, 10 का मल्टीपल नहीं है तो यह आपके बास A में नहीं आएगा इसलिए A set does not equal to B ओके? यह आपके बास ता फॉर्थ कोशन चलिए नेक्स्ट कोशन देखते है कोशन नंबर 5 Are the following pairs of the sets are equal? यह रीजन कहता है कि आपके बास A set given है B set given है क्या यह set आपस में equal है और equal हैं तो reason देज़ी ठीक है? कारण बताईए A set में दे रखा है 2, 3, 3, 2 element है कहता है X is the solution of this equation अब पहले आपको इस equation को solve करना पड़े ठीक है? equation given आपके बास X square plus 5X plus 6 equal to 0 ठीक है? चलिए कैसे solve करते हैं है X की value चाहिए multiply करेंगे दो digits की तो 6 आना चाहिए अगर हम multiply करते हैं तो हमारे पास 6 आना चाहिए and add करते हैं तो हमारे पास 5 आना चाहिए तो ऐसे दो एक pair बनाओ digits का X square plus अब देखें 6 को हम लिख सकते हैं 3 into 2 3 दो निचे और अगर हम add करते हैं 3 और 2 को तो आता है 5 तो हमारे पास digits में 5 X को हम break करके लिख सकते हैं 3 X plus 2 X plus 6 equal to 0 कोई change नहीं है add करोगे तो वापिस 5 X आजाएगा तो इस तरह से break करना है कि equation भी रहे और हमारे पास इसके factor इस तरह से हो जाए कि multiply 6 आए अबके बास जो number इसमें से common निकालते हैं यहाँ पर X common आ रहा है X भार आ गया यहाँ 3 बचा This is 2 भार आ जाएगा common निकालते हैं तो X यहाँ पर क्या आना चाहिए 3 equal to 0 दोनों factor इमारे पास सेम आने चाहिए ओके दोनों factors में से X plus 3 is a common यहाँ पर बचता है अमारे बास X यहाँ से 2 This is equal to 0 दो factor अगर multiply में equal to 0 हैं यहाँ तो यह 0 होगा ठीके Either this factor is equal to 0 or this factor equal to 0 X plus 2 equal to 0 ठीके तो यहाँ से आप values निकाल दिये X equal to minus 3 and X equal to minus 2 तो हम क्या लिख सकते हैं इस set में number लिख सकते हो हमारे पास XT क्या value है solution क्या है minus 3 and minus 2 इसके digit आजाते है minus 2 minus 3 तो क्या आप देखो A में है थे 2 और 3 positive यहाँ पे आ रहे हैं हमारे पास negative क्या set equal है नहीं हमारे पास आजेगा A not equal to B ठीके तो first का आपके बास क्या है reason क्या दोगे कि A के अंदर जो number है वो B में नहीं है और B के अंदर जो number है वो A में नहीं है 2 belongs to A but 2 doesn't belong to B ठीके तो इसके number minus 2 आ रहा है चलिए next देखिए A दे रखा है X is a letter in the word follow अब आप follow जो आप number का जो set बनाते हो क्या से लिखे चलते हो इसको रख कर देते हो हमें बनाना है follow का set letters का तो letter हम क्या गज़े repeat नहीं करते है जब set बनाते है तो इसको आप लिख सकते हो F,O फिर L, दोबारा L आए इसको हमने लिखेंगे फिर O हमारे पास आच चुका है next आता है W ठीके B कहते है Y is a letter in the word Wolf इसका बनाएंगे W,O,L and S सारे जो different digits है तो एक एक बार सबको ले लेंगे अब देखें W हमारे पास A के अंदर है B में भी आ रहा है O, B में आ रहा है L, B, B में आ रहा है और F, B, B में आ रहा है ठीके तो जो नमबर A के अंदर है वही नमबर B के अंदर आ रहा है तो यहाँ पर हम यह प्रता देंगे F belongs to A and also F belongs to B same to same O belongs to A and O also belongs to B L belongs to A and L belongs to B और same to same W, A में है और W, B में भी है तो every element of A is in B and every element of B is in A इस तरह से आपके पास क्या हो जाएगा दोनों set equal हो जाएगे तो यहाँ पर हम लिख सकते A is equal to B दोनों set equal है ठीके next देखिए from the set given below select equal sets आपके पास यह सारे sets दे रखें A से लेकर H तक आपको यह बताना है कि इन में से जोगे वो equal set कौन से होंगे सब में से उठाओ जैसे A के equal A set उठाया हमने इसके equal sum में से ढूंड़ो कौन सा equal set है इसके तो A के digits क्या है 24812 तो यही same number same digits दूसरे set में होने चीए इसमें चेक करते हैं नहीं है 24812 this is 481214 इसमें भी नहीं है this is यह भी किसके equal नहीं है इनके तो है यह नहीं चलिए बीव की बारी आती है एक दो तीन चार 4812 यह भी नहीं है एक दो तीन चार तो B के जो number है वही D के number है तो हम यहाँ पर लिख सकते है B equal D ठीक है B के जो number वो D के है सारे के सारे तो B हमारे पास D के equal हो जाएगा next देखते है C के equal कोई set नहीं है D हमारा B के equal आ चुका E की बारी आती है E के पास minus 4 of 1 digit है इसके पास नहीं है G के पास यहीं number है ठीक है तो यहाँ से क्या आ जाएगा E is equal to Z जो E में element है वही G के अंदर element है ठीक है next is F में 0 A बाकी किसी में भी नहीं है H में 0 1 बाकी किसी भी set में नहीं है ठीक है तो बाकी आपस में कोई equal set नहीं है सिरफ दो pair आए हैं मारे पास B equal to D E equal to G ठीक है यह थी आपके बास exercise 1.2 अमीद है कि आपको clear हो गया होगा चलिए next lecture में हम करेंगे exercise 1.3 Thank you for watching my video Bye